ब्रदान सबाद चुनाव से पहले यूपी की योगी सरकार युवाउं को बड़ी सौगात देने जा रही है दिसंबर के दूसरे अपते में प्रदेश की युवाउं को मुफ्त टैबलेट और स्मार्ट फोन बाटी जाएंगे इसके लिए डी जी शक्तिनाम से एक पोर्टल बर आ गया है जिसे जल्द ही सीम्योगी लाउंच करेंगे चुनावी मौसम में वोटरों को लुभाने की कवायच जारी है तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं G News उत्तर प्रदेश उत्राखंड की ओफीचल वेब साइट है और इसके मताबक दिसम्बर के दूसरे हफते से आप सभी को टैबलेट और स्मार्ट फोन मिलना श्राट हो जाएगा अब दोस्तों आप सभी को ये भी बता देते हैं क्या 55% से कम नंबर वालों को स्मार्ट फोन और टैबलेट मिलेगा या नहीं मिलेगा तो बिल्कुल दोस्तों आप सभी को घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जो स्मार्ट फोन और टैबलेट की योजना है चाहें आपके 40% नमबर हो, 50% नमबर हो या 33% नमबर हो सभी को स्मार्टफोन और टैबलेट मिलने जा रहा है क्योंकि उत्तरप्रदेश सरकार की यह जो योजना है उसका एक ही मकसद है कि छात्र जादा से जादा ओनलाइन पढ़ाई करें क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं करोना वाइरस के कारण छात्रों का पढ़ाई का बहुत जादा लॉस हुआ है तो इसी की भरभाई करने के लिए टैबलेट और स्मार्टफोन की यह जो योजना है वो लाई गई है और इसका 200% से कोई भी लेना देना नहीं है उमी दोस्तों यही की जा लिए कि 25 दिसंबर से यानि के पूर प्रिधान मंत्री अटल विहारी वाजपई का जो जनम दिवस आएगा उससे आप सभी को जो टैबलेट और स्मार्टफोन का जो वितरन है वो होना स्टार्ट हो जाएगा और पहली खेप में दोस्तों लगबग धाईला के स्मार्टफोन का दोस्तों वितरन यहाँ पर किया जाएगा फिलार दोस्तों वीडियो में इतना ही जैहिन जैभार